हेलो व्यूअर्स, स्वागत है आप सभी का हमारे कार्यक्रम एक नज़र में। तो आज इसमें हम बात करेंगे क्षेत्रीय व्यापक आर्थिक भागीदारी यानी Regional Comprehensive Economic Partnership, संक्षिप्त में RCEP की। तो इसमें हम इसका परिचय देखेंगे, इसकी प्रकृति देखेंगे कि ये किस प्रकार का संगठन या भागीदारी है। इसके बाद इसकी ऐतिहासिक पृष्ठभूमि पर नजर डालेंगे, इसके सदस्य देश देखेंगे और इसके उद्देश्य को भी समझेंगे। तो चलिए सबसे पहले इसका परिचय देखते हैं। तो ये एक व्यापक क्षेत्रीय आर्थिक समझौता है जिसकी औपचारिक शुरुआत वर्ष 2012 से की गई। इसकी प्रकृति की बात करें तो RCEP दक्षिण पूर्व एशियाई राष्ट्रों के संगठन यानी asean के 10 सदस्य देशों और इसके मुक्त व्यापार समझौते यानी एफटीए भागीदारों के बीच एक प्रस्तावित समझौता है। RCEP asean और इसके 6 एफटीए देशों से मिलकर बना। इन 6 देशों में भारत भी शामिल था। हालांकि भारत नवंबर 2019 में RCEP से बाहर हो गया। चलिए अब इसकी ऐतिहासिक पृष्ठभूमि पर नजर डालते हैं। तो आपसी जुड़ाव को व्यापक और गहरा बनाने तथा क्षेत्र के आर्थिक विकास में पक्षों की भागीदारी बढ़ाने के लिए भागीदारी देशों ने RCEP की स्थापना की थी। RCEP नवंबर 2011 में आयोजित 19वीं asean बैठक के दौरान पेश किया गया था। इस वार्ता की शुरुआत 2012 में कंबोडिया के नोम पेन में 21वें asean शिखर सम्मेलन और संबंधित शिखर सम्मेलन के दौरान की गई थी। चलिए अब इसके सदस्य देशों पर नजर डालते हैं। तो इसमें शामिल है 10 asean के देश यानी कि Brunei Darussalam, Cambodia, Indonesia, Lao PDR, Malaysia, Myanmar, Philippines, Singapore, Thailand और वियतनाम। इसके वर्तमान एफटीए भागीदार देश हैं Australia, People's Republic of China, Japan, Korea गणराज्य और न्यूजीलैंड। चलिए अब इसका मुख्य उद्देश्य देखते हैं। तो इसका मुख्य उद्देश्य asean देशों और इसके एफटीए साझेदारों के बीच एक आधुनिक, व्यापक, उच्च गुणवत्ता वाला और पारस्परिक रूप से लाभकारी आर्थिक साझेदारी समझौता हासिल करना है। जबकि इसके अन्य उद्देश्यों में शामिल है आर्थिक संबंधों को मजबूत करना और व्यापार और निवेश संबंधी गतिविधियों को बढ़ाना और साथ ही पक्षों के बीच विकास के अंतर को कम करने में योगदान देना। इसके अलावा वस्तु एवं सेवा व्यापार, निवेश, आर्थिक तथा तकनीकी सहयोग, बौद्धिक संपदा और विवाद समाधान हेतु कार्य करना। तो व्यूअर्स, आज के कार्यक्रम में इतना ही। मिलेंगे अगले कार्यक्रम में किसी और नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।